नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आप सभी को Mahashivratri की हार्दिक शुभकामनाएं। अब चले बढ़ते हैं सुर्खियों की ओर। Mahashivratri के मौके पर भक्ति में डूबे बिहार के लोग। सीएम नीतीश के सात निश्चय दो पर इतने हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी सरकार। सात औद्योगिक पार्कों से बनेगा विकसित बिहार। बिहार के कुछ जिलों में हल्की बारिश के आसार। मुख्यमंत्री के जन्मदिन पर मांझी, आरसीपी और ललन सिंह ने दी हार्दिक शुभकामनाएं। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Mahashivratri के मौके पर भक्ति में डूबे बिहार के लोग। आज Mahashivratri मनाई जा रही है। वहीं Mahashivratri के मौके पर बिहार के लोग भक्ति में नजर आए। सुबह से ही मंदिरों में लोगों की भारी भीड़ देखने को मिली। सुबह से ही शिवालयों में भी ओम नमः शिवाय और हर हर महादेव के साथ घंटियों की आवाज भी सुनाई दे रही थी। कोविड 19 के बाद इस साल Mahashivratri पर जगह जगह विशेष तैयारी देखने को मिली, जिसके तहत ही प्रमुख शिवालयों को खूबसूरत लाइट और फूलों से सजाया गया था। Mahashivratri फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी को परिघ और शिव योग एवं सहयोग के साथ घनिष्ठ नक्षत्र में ये मनाई जा रही है। सुबह से ही घरों से लेकर मंदिर तक में पार्थिव पूजन, जलाभिषेक और रुद्राभिषेक का सिलसिला देखने को मिला। शिव भक्त इस दौरान सुख समृद्ध आरोग्यता के लिए शिव पंचाक्षर, शिव तांडव, शिव पुराण आदि का पाठ भी करते नजर आए। सीएम नीतीश के साथ निश्चय दो पर इतने हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी सरकार। मुख्यमंत्री Nitish kumar अपने सात निश्चय योजना को बिहार में सफल बनाने के लिए लगातार प्रयासरत है। यही कारण है कि बीते दिन पेश किए गए बजट में भी इस पर खास ध्यान दिया गया। वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद की तरफ से पेश किए गए बजट में सात निश्चय पार्ट दो पर 2022-23 के बजट में पांच हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है, जिससे कि विकास कार्य तेजी से आगे बढ़ता रहे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पार्ट दो के तहत निश्चय युवा शक्ति बिहार की प्रगति के तहत हर जिले में मेगा स्किल सेंटर की स्थापना की जाएगी। पहले चरण में पटना, नालंदा और दरभंगा में सेंटर की स्थापना करवाई जा रही है। दूसरे चरण में बाकी के जिलों में मेगा स्किल सेंटर की स्थापना की जाएगी। पहले निश्चय के तहत राज्य में मेडिकल, इंजीनियरिंग और खेल विश्वविद्यालय का गठन कर दिया गया है। इस निश्चय में 2022-23 में ग्यारह सौ तिरपन करोड़ रुपए खर्च होंगे। दूसरा निश्चय सशक्त महिला सक्षम महिला योजना में अगले वर्ष 900 करोड़ रुपए खर्च करने का योजना बनाया गया है। बिहार के 108 भ्रष्ट अफसरों पर कसा जाएगा शिकंजा। बिहार के भ्रष्ट लोक सेवकों की मुश्किलें आने वाले दिनों में बढ़ने वाली है, क्योंकि 108 भ्रष्ट अधिकारियों पर बिहार सरकार ने अभियोजन चलाने का फैसला लिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये सभी ऐसे 108 भ्रष्ट अधिकारी हैं जिनके पुराने मामले लंबित हैं, जिनको ही अब अंतिम रूप देने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर सरकार के प्रभारी मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बिहार विधानसभा में इस बात की घोषणा की है कि जल्द ही भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की स्वीकृति की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीते दिन भाजपा विधायक संजय सारवगी द्वारा इस बाबत पूछे गए एक अल्प सूचित सवाल के जवाब में उन्होंने उक्त बातें कही। साथ ही उन्होंने बताया कि उन्नीस सौ निन्यानवे से मामले लंबित हैं और विभिन्न विभागों से जुड़े हुए हैं। भ्रष्टाचार के विरुद्ध वर्तमान सरकार की जीरो टॉलरेंस की नीति है। उम्मीद है कि मुख्य सचिव संबंधित विभाग के प्रधान सचिव के साथ इस मामले पर बैठक कर जल्द ही लंबित मामलों में अभियोजन की स्वीकृति दे देंगे। सात औद्योगिक पार्कों से बनेगा विकसित बिहार। बिहार में सात प्रस्तावित औद्योगिक पार्क है, जिससे उम्मीद है कि आने वाले समय में इन पार्कों के माध्यम से बिहार की राह आसान होने वाली है। जो कि प्रस्तावित औद्योगिक पार्क है उसमें बेगूसराय में इलेक्ट्रॉनिक्स और मेडिकल डिवाइस क्लस्टर, बेतिया के कुमारबाग में टॉय क्लस्टर, मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में मेगा फूड पार्क और pharma and surgical park, Vaishali के गोरौल में प्लास्टिक पार्क और बेतवा के कुमारबाग में टेक्सटाइल पार्क की स्थापना होनी है, जिस पर ही कुल मिलाकर 150 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। उम्मीद है कि आने वाले वित्तीय वर्ष में इनके विकास प्रक्रिया में तेजी आएगी। वहीं राज्य सरकार की तरफ से इसको लेकर उद्योग विभाग के लिए सोलह करोड़ चौहत्तर लाख का प्रावधान भी किया गया है। यानी कि इन सभी पार्कों की स्थापना में राज्य सरकार अपनी तरफ से पूरी तरीके से मदद करने वाली है। माननीयों के खिलाफ मामले की रोज होगी सुनवाई। बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने माननीयों के खिलाफ दर्ज मुकदमों की सुनवाई में तेजी लाने को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया है, जिसके तहत राज्य के दो सौ अड़सठ माननीयों के खिलाफ दर्ज मुकदमे की सुनवाई में तेजी लाने के लिए एमपी एमएलए कोर्ट को आदेश दिया गया है। कोर्ट ने ट्रायल की हर प्रक्रिया पूरी करने के लिए समय भी तय कर दिया है। इसके तहत कोर्ट ने माननीयों से जुड़े मामले पर प्रत्येक दिन सुनवाई करने का आदेश जारी किया, जिसके साथ ही राज्य के डीजीपी और डायरेक्टरेट प्रोसिक्यूशन को केस की सुनवाई में तेजी लाने के लिए हर संभव कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीते दिन इसको लेकर पटना हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने सुनवाई की। सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता ललित किशोर ने कोर्ट को इस बात की जानकारी दी है कि राज्य के खिलाफ पांच सौ अंठानवे प्राथमिकी दर्ज की जा चुकी है और अनुसंधान चल रहा है। वहीं पांच सौ बीस केस में चार्जशीट की जा चुकी है। इसके बाद अब अगली सुनवाई ग्यारह अप्रैल को तय की गई है। उत्तर पूर्वी इंदिरा गांधी क्षेत्रीय स्वास्थ्य और चिकित्सा विज्ञान संस्थान N E I G R I H M S ने निकाली रिक्तियां। उत्तर पूर्वी इंदिरा गांधी क्षेत्रीय स्वास्थ्य और चिकित्सा विज्ञान संस्थान N E I G R I H M S ने Junior Resident Doctor के कुल मिलाकर इक्कीस पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास एमबीबीएस की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार साक्षात्कार तारीख नौ और दस मार्च दो हज़ार बाईस के लिए आधिकारिक वेबसाइट W W W dot N E I G R I H M S dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से ले सकते हैं। कई स्कूलों में नहीं बना Mid-day meal, सरकारी आदेश के आड़े आई चावल की कमी। कोविड 19 के मामलों में आई कमी के बाद ये तय किया गया था कि सोमवार से बिहार के सभी सरकारी स्कूलों में Mid-day meal की शुरुआत की जाएगी, लेकिन सरकार के इस आदेश में चावल की कमी आड़े हाथ आ गई, जिसके कारण ही कई स्कूल में Mid-day meal बना ही नहीं, जिसको स्कूल पहुंचे बच्चों को Mid-day meal नहीं मिला। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार कई जिलों से ऐसी खबरें आई हैं कि कुछ स्कूलों में वेंडर द्वारा सामग्री नहीं पहुंचाने और अन्य समस्या के कारण Mid-day meal नहीं बन सका।
वैसे कुछ स्कूलों में Mid-day meal बना और बच्चों ने उसका स्वाद भी चखा। हालांकि मामले की जांच कर उचित कार्रवाई करने का आदेश अब जारी किया जा चुका है। इसको लेकर सभी को दिशा निर्देश भी दे दिया गया है। जेल में बंद अपनों से फिर से मुलाकात कर सकेंगे परिवार के लोग। कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए जेल में बंद कैदियों को उनके परिजनों से मुलाकात करने की अनुमति नहीं थी, लेकिन अब जैसे ही कोविड 19 के मामले खत्म होने की कगार पर है, ऐसे में अब जेल में बंद कैदियों को फिर से परिवारजनों से मिलने की छूट दी गई है। इसको लेकर सरकार ने बीते दिन ही आदेश जारी करते हुए सभी बेऊर जेल सहित प्रदेश के कारखानों में बंद परिजनों से मुलाकात के लिए छूट प्रदान करने का आदेश जारी कर दिया गया है। इसको लेकर बिहार सरकार की तरफ से सुधार से हवाई निरीक्षणालय के महानिरीक्षक मनीष कुमार मीना ने पत्र जारी कर बिहार के सभी काराओं को आदेश दिया है कि बिहार में कोविड 19 के मामलों में कमी को देखते हुए बंदियों से परिवारजनों की मुलाकात फिर से शुरू की जाए। बिहार के कुछ जिलों में हल्की बारिश के आसार। बिहार में ठंड अपने समापन की तरफ है, लेकिन इसी बीच बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी युक्त पछुआ हवा का प्रवाह निरंतर बना हुआ है, जिसके कारण ही बिहार के कई जिलों में बारिश की स्थिति बनती दिखाई दे रही है। आईएमडी पटना की तरफ से जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार अगले 24 घंटे तक बिहार में मौसम में उतार चढ़ाव की स्थिति देखने को मिल सकती है। इतना ही नहीं, मौसम वैज्ञानिक का यह भी मानना है कि उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिणी पूर्व भाग में बारिश के साथ ठनका के भी आसार हैं। हालांकि पुरवैया चलने की वजह से उमस महसूस की जा रही है। फिलहाल बिहार में अभी कम दबाव का केंद्र बना हुआ है। बढ़ गया गैस सिलेंडर का दाम। रूस और यूक्रेन के बीच जारी तनाव को लेकर जिस बात का डर था वो सच साबित होता दिखाई दे रहा है। दोनों देश के बीच में जारी लड़ाई से एक बात ये बताई गई थी कि इसके बाद महंगाई पर जरूर देखने को मिलेगी, जिसकी शुरुआत आज से हो गई है। कारण है कि बिहार में आज से गैस की कीमतों में एक सौ पांच रुपए की बढ़ोतरी हो गई है। हालांकि राहत की बात सिर्फ इतनी है कि दाम की बढ़ोतरी अभी सिर्फ कमर्शियल सिलेंडर पर की गई है। घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में जल्द बढ़ोतरी की संभावना अब बढ़ गई है। उम्मीद है कि जैसे ही पांच राज्यों के चुनाव संपन्न होंगे उसके बाद एलपीजी की कीमतों में भी बढ़ोतरी हो सकती है, जिसके परिणाम स्वरूप आज से दिल्ली में उन्नीस सौ सात रुपए के बजाय दो हजार बारह रुपए में उन्नीस किलो का एलपीजी सिलेंडर मिल रहा है। ललन सिंह के बयान को हल्के में ना लें। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने हाल ही में एक बयान जारी करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में जनता दल यूनाइटेड जनसंपर्क अभियान तेज करने के साथ ही पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाने का काम करेगी, जिसके परिणाम स्वरूप दो हज़ार सत्ताईस में जदयू अप्रत्याशित मुकाम हासिल करेगी। इतना ही नहीं, भाजपा और जदयू के गठबंधन को उन्होंने परिस्थिति वश बताया था, यानी कि साफ कहा था कि ये कतई जरूरी नहीं है कि अगर हम कहीं भी चुनाव लड़ेंगे तो वहां भाजपा के साथ गठबंधन करेंगे ही करेंगे। ललन सिंह के इस बयान ने बिहार में तुल पकड़ना शुरू कर दिया। बिहार कांग्रेस की तरफ से एमएलसी प्रेमचंद्र मिश्रा ने कहा कि बिहार में एनडीए गठबंधन में दरार आ चुकी है, जो सामने देखने को मिल रही है। जो स्थिति प्रदेश में बनी हुई है, संभव है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव परिणाम आने के बाद बिहार की सरकार गिर जाएगी। ललन सिंह के बयान को हल्के में लेने की भूल भाजपा न करे।
बिहार में कांग्रेस से है दूरी, लेकिन तमिलनाडु में एक साथ दिखे राहुल और तेजस्वी। बिहार में कांग्रेस और राजद के बीच में मनमुटाव साफ तौर पर नजर आता है, लेकिन जैसे ही बिहार से बाहर तेजस्वी यादव ने पांव क्या रखे, एक ही मंच पर राहुल और तेजस्वी साथ में दिखे। केंद्रीय स्तर पर दोनों पार्टियों में एकजुटता नजर आई। दरअसल हुआ कुछ यूं कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन द्वारा आयोजित कार्यक्रम में दोनों नेता लंबे समय के बाद एक साथ नजर आए। इसका वीडियो राहुल गांधी ने खुद अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया है, जिसमें मंच पर दिए संबोधन के कुछ वीडियोस शामिल है, जिसमें तेजस्वी यादव भी नजर आ रहे हैं। वहीं उनके साथ उमर अब्दुल्ला भी वहां पर मौजूद थे। हालांकि तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव कई बार कह चुके हैं कि केंद्रीय स्तर पर दोनों पार्टी के बीच में कोई मतभेद नहीं है। मुख्यमंत्री के जन्मदिन पर मांझी, आरसीपी सिंह, ललन सिंह और तेजस्वी यादव ने दी हार्दिक शुभकामनाएं। बिहार के मुखिया Nitish kumar आज इकहत्तर साल के हो गए। उनके जन्मदिन को लेकर ही अलग अलग तरफ से बधाइयों का तांता देखने को मिला। इसी कड़ी में बिहार के भी दिग्गज नेताओं में शामिल पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी, केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने भी मुख्यमंत्री को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं दी है और उनके दीर्घायु जीवन की कामना भी की है। इसको लेकर बिहार के विकास पुरुष के लिए एक मैसेज पोस्ट किया गया है, जिसमें ललन सिंह ने लिखा कि संकल्पित होकर अपने कार्य कौशल और अप्रतिम नेतृत्व से बिहार का निर्माण करने वाले बिहार के सर्वमान्य नेता विकास पुरुष आदरणीय मुख्यमंत्री जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। वहीं तेजस्वी यादव ने भी अपना ट्वीट जारी करते हुए मुख्यमंत्री Nitish kumar को उनके जन्मदिन पर हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में विराट कोहली की बैटिंग पोजीशन है श्रेयस अय्यर की पसंद। श्रेयस अय्यर ने श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जबरदस्त प्रदर्शन किया। अय्यर तीनों मैच में नॉकआउट लौटे और सीरीज में सबसे ज्यादा रन भी बनाए। श्रेयस अय्यर ने इस सीरीज में तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी की और बाद में कहा कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उनकी पसंदीदा बैटिंग पोजीशन नंबर तीन की है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भारत के लिए नंबर तीन पर विराट कोहली बल्लेबाजी करते हैं। पूर्व क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने इसका उपाय सुझाया है। गावस्कर ने बताया कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में अय्यर की बैटिंग पोजीशन क्या हो सकती है, क्या नहीं हो सकती है। देश भर में कोविड 19 के मामलों में आई कमी, वहीं बिहार में मिले कोविड 19 के तीस से कम मामले। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मंगलवार सुबह आठ बजे के अद्यतन आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में 180 और लोगों की जान जाने के बाद कुल जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर पांच लाख चौदह हजार तेईस पर पहुंच गई है। वहीं देश में अभी बानवे हजार चार सौ बहत्तर लोगों का कोरोना संक्रमण का इलाज चल रहा है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव दो दो प्रतिशत है। पिछले चौबीस घंटे में उपचाराधीन मरीजों की संख्या दस हजार एक सौ उनतीस की उसमें कमी दर्ज की गई है। मरीजों के ठीक होने की राष्ट्रीय दर बढ़कर अंठानवे दशमलव पांच नौ प्रतिशत हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार देश भर में छह हजार के आसपास मामले सामने आए हैं। वहीं बिहार की बात करें तो बिहार में कुल मिलाकर के उनतीस मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या फिलहाल तीन सौ इक्कीस पर पहुंच गई है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रमेंद्र कुमार, बबीता यादव, गौतम कुमार, शाहिद कमल, तबरेज आलम, निकिता कुमारी, रंजीत मिश्रा, मोनू कुमार, राजीव कुमार, सागर सावरिया, अंजलि कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में सही जवाब देने वालों का नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। अब चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार पर्यटन के लिहाज से विकसित राज्य है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।